पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को कुछ-कुछ कोशन हुंवक दिये थे बनाने के लिए तो आप लोग बनाए हो तो अच्छी बात है नहीं बनाए हो तो मैं यहां पर बना रहा हूं आप लोग उसको क्रॉस चेक कर लेना ठीक है कोशन नमबर थ्री दिया था ठीक है बॉरोड विच इस तो बी रिपेड इन थी अन्वल इंस्टॉलमेंट्स अफ रुपीज 3,000 अलॉंग विट इंट्रेस्ट इस थे थाउजन पर एनम थेन वाट विल बी दा सम्मनी तो बी पेड आफ्टर इच एर ध्यान से सुनना नौ हजा रुपया उधार लिया गया जि यदि व्याज की दर 6 प्रतिशत प्रतिवर्ष हो तो प्रतेख वर्ष के अंत में भुकतान की जाने वाली धनराशी कितनी कितनी होगी यह बताना है अपने को ठीके देखो सबसे पहले को समझने की कोशिश करो कि यूवी भाई गेट बन कर लोगे के बाहर का कि तुनो इधर मेरी बात देखो ध्यान से क्या हुआ यह एक आदमी है यह गया बैंक में और बैंक से छे हजार रुपए उधार लेके आया यह आदमी ने बैंक से कितने रुपए लिए बैंक से उधार पुश्चन में बैंक वर्ड नहीं लिखा है उसने उधार लिया यह लिखा है तो मैं समझाने के लिए वर्ड डाल दिया बैंक से मालो छे हजार रुपए उसने उधार लिये ठीक है 9000 रुपे उधार लिए अब इन 9000 रुपे को पेमेंट कैसे करेगा 3000 रुपे यहां देगा 3000 रुपे यहां देगा 3000 रुपे यहां देगा लेकिन 3000-3000 रुपे तो क्या है? मुलदन है प्रिंसिपल है वो with interest payment करेगा कितना payment करेगा? with interest अब यह अदमी 9000 रुपे उधार तो ले लिया अब जैसे साल के आखरी में आया जैसे साल के आखरी में आया एक स्टैंप पेपर में इसका भी नाम लिख दे रहे न तो बताओ 9000 रुपए 9000 रुपए उसके पास कितने दीनों तक के लिए पड़ा था पूरा एक साल था और रेट आफ इंट्रेस्ट कितना लगा रही है बैंक रेट आफ इंट्रेस्ट कितना दिया है छे परसेंट वार्षिक या प्रतिवर्ष बोल रहा है तो यह 9000 रुपए के उपर आप एक साल का 6% के इसाफर ब्याज निकालो तो 9000 इंटू 6% कर दो कितना आएगा 540 मतलब यह जो आदमी है इस साल के लाश्ट में यहाँ पर 3000 प्लस 540 टोटल कितना रुपए पे करेगा 3540 रुपए पेमेंट करेगा आई बात समझ में 3000 रुपए जिसमें मूलधन है प्रिंसिपल है और 540 पर क्या है ब्याज तो यह एमाउंट जाएगी टोटल 3540 बता नो हजार सोधारी लिया था इसने नो हजार मेंए से कितना रुपए वापस हो गया है कि सब्सक्राइब momentum कशLEY careless ख अल्वलन दोनर फितीन माइनस कर दो तो यह वाला जो टाइम पिरेड़ है यह अजघंशित ताइम पिरेड में उसके पास कितने रुपए हैं छे हजार हैं तो इस टाइम पिरेड में इसके उपर छे हजार रुपए का छे परसेंट की इसाब से ब्याद लगेगा कितना होगा तो यह आदमी जो है तीन हजार रुपए तो देगा ही देगा यह आदमी जो तीन हजार तो देगा ही इस साल में तीन हजार प्लस तीन सो साथ तो टोटल कितना होता है तीन हजार तीन सो साथ रुपए पे करेगा आगई बास में अब बताओ नो हजार में पहले साल में तीन और हो गया तो और कितना बचा और कितना बचा इसके पास तीन हजार बचा अब तीन हजार जो है तीन हजार के उपर छे परसेंट के इसाफ से ब्याज निकाले तो कितना आएगा एकसो असई तो कि तीन हजार प्लस एकसो अससी कितना होता है िन और 1100 ऐसा करके पिमेंट करेगा अगी बातों में तो 1st year में कितना जा रहा है 3540 second year में कितना जा रहा है 3,360 और 3rd year में कितना जा रहा है इस तरीके से payment करेगा क्लियर है यह आया समझ में अब इसको लिख कर कैसे बताना है कि देखो 3,540, 3,360 और 3,180 अब मैं आप लोगों को पाच मिनिट का समय दे रहा हूं कुश्चन नमबर 4 भी वैसा ही है दो मिनिट में जल्दी से बना कर बताओ जल्दी बना कर बताओ बस यहां पे 9,000 के बद्दे कितना उठाया है 6,000 और rate of interest कितना लग रहा है पाच परसेंट और हर साले 2,000 पर वापस कर रहे है जल्दी बना कर बताओ कितना आ रहा है बताओ इसका फोटो ले लो कुश्चन नमबर कौन सा था यह 3 इसको लिखेंगे कैसे लेकिन पेपर में अगर आ गया कैसे लिखोगे कहां थे भाई सुभेरे आप ऑनलाइन भी नहीं किये थे तो के नहीं उठे थे चलो जल्दी से कॉश्चन नमबर चौथा बनाओ अभी साथ साथ में बना के खतम करो हो गया बना लिए बना लिए बना लिए बना लिए कॉश्चन थ्री हो गया फॉर सेम मनेगा इसले बना लिए नहीं कर रहा हूं ठीक है उसके बाद कौन सा था कॉश्चन कॉश्चन नमबर फाइव वाट अमाउंट शुद्वी लेंट इन और तो अन्ध मंतली इंकम आप रुपीज 600 एट 6 परसेंट पर अनम सिंपल इंट्रेस्ट इसको मैंने ऐसे ही बताया था हलका फूलका मैं अच्छे से बता दे रहा हूं सुनो अच्छा यह मैं एक बार बता देता हूं इसको लिखना कैसे है पेपर में आ गया तो इसा थोड़ी बनाके आओ गया ना कि माउंट बॉरोड मतलब प्रिंसिपल कि माउंट बॉरोड मतलब प्रिंसिपल कितना रुपए कि छे हजार और सॉरी नार पर छे हजार क्यों आ रहा दिमाग में नो हजार अच्छली आप पहले कुशन नवर चार बोल दिये थे ना तो उसको पढ़ लिया था मैं तो फिर बाद में तीन बोले तो उसी का छे हजार घूम रहा है एमाउंट बॉरोड कितना है नो हजार रुपए अब रेट अफ इंट्रेस्ट रेट अफ इंट्रेस्ट कितना है छे परसेंट पर रेनम रेट अफ इंट्रेस्ट छे परसेंट पर रेनम तो फ्रस्ट यह of repayment first year of repayment पहले साल जब repayment करेंगे तो अब बताओ जो 9000 रुपए है वो तीन equal installment में होगा rupees 9000 will be repaid in 3 equal installment of rupees 3000 each up to 3 years ठीक है 9000 रुपए जो है उसका repayment होगा 3 equal installment में 3,000 रुपए की 3 साल तक ठीक तो first year of repayment principle repaid कितना रुपए 3000 रुपए plus interest is equal to 9000 into 6 upon 100 rate इतना यह पांसो चालिश तीन हजार पांसो चालिश यह फर्स्ट यर का आगया आँशा ठीक है second year second year of repayment principle repaid तीन हजार प्लस इंट्रेस्ट लगेगा कितना 9000 माइनस 3000 का 6% कितना यह पांसो तीन सो साथ कितना यह पांसो तीन हजार तीन सो साथ ठीक अब थार्ड यर third year of repayment यहां लिखो के principle repaid कितना आएगा 3000 प्लस इंट्रेस्ट 9000 माइनस 3000 माइनस 3000 का 6% तीन हजार एक्सो तोटल एमाउंट रीपेड इन थार्ड यर यह हो गया आपका सॉलुशन तो इसी तरीके से question number 4 भी बना लेना ठीक है वहाँ पे 9 के बदले 6 हो जाएगा और 6 के बदले 5 हो जाएगा per rate of interest में फिल्यर है पेड़ाउट आगे बड़े आज जो जो मॉर्निंग में नहीं आए थे हमारा रेशियो खतम हो गया ना रेगुलर क्लास का एक्सरसाइस भी खतम कर दिया हम लोग तो जो जो नहीं आए थे वो कंप्लीट कर लेना कोशन नमबर अगला कोशन नमबर पाच यह मैं पिछले क्लास में एक दम हिंट बस दिया था लेकिन बनवाक ही नहीं बताया था पहले को समझो क्या बुर रहा है तर रोग अगह हम एक्सराइस भी खतम कोशन नमबर अम रप स्थ भी खतम कर लेकिस नहीं आएखगी कोशन नमबर अग्सक्या था पाच तर रहां ऑन्टी खतम हमें चल्टीं का क्लास कि लिएख इन है एक जाए पाच कि वलेख्यस आपको कितना रुपया आपको कितने रुपय इन्वेस्ट करने है या फिर आपको किसी को उधार देने जिससे आपको हर मेहने 600-600-600 रुपय क्या मिलते जाएगा सिंपल इंट्रेस्ट मिलेगा और आपको जो उधार देना है कितने रुपय के हिसाप से देना है 6% के इसाप से सुनों मेरी बात अब यह मिटा दू एक साल में कितने मैंने होते हैं एक साल में बारा मैंने होते हैं ना यह आएगा अप्रेल माई जून जुलाई आगस्ट सेप्टेंबर अक्टूबर नौवेंबर डिसंबर जन्वरी परवरी और मार्च यह टोटल कितने मैंने हो गए बारा मैंने हो गए आपको कुछ एमाउंट आपको कुछ एमाउंट इन्वेस्ट करनी है एक मेंड़न मेरे क्लाइन तो फोना रहे है को हम नहीं आपको करना एक सब्सक्राइप आपको करना दो करना रहाएं और यह पर इंटर पर मेंड़न आइए हैं आपको करने को ग़र में पाहा है सबहाँ खराद दो जायोयाaur बिपोथ में पाक पुलिखताओ अ॥ारण प्यार ऑप यह गलाव दो सक्छी ना हुड़े को सबस्क्राइब है राज जो तो ड़े याद रहते लाशत को पे के देंड़ सिंगे को सबस्क्राइब अ बिक इंठाब सुन फोलिवर गव्राइब कि क्योंट नहीं वहुंद कि कि अ कि टूद में आरकश अ कर से यहीजर थे जिए जा नहीं ते-alnya और लादा नहीं सboys नहीं जाका सब्도ों भीले इंट है ल far को परपर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि नगना था थी कि अपके हैं मोर कर दो है? कि अ नगने अ अ अ अ अ है इला में अ अ अ अ अ कर हो फिसितिगें का अ लगत मत अ कर ले मां अ इडिए थागो कर दो अ अ कर दो है कि इस अ. की नहीं हैं था करद में है ड कर दो जो बनाई कि पीस दो जो जा झाल की बनाँ है यह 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 मुच्ट कर ग्र दो जर बाद में दोसे हैं कि लोगना कर दोसे दूर्च कर दोसे हैं कि इस देखो इधर तो मैं यह बता रहा था एक साल में 12 मेहने होते हैं सुनो इधर इस देना है और मेरे को प्रसंटे देना है इतना कितना इंवेस्ट करूं या कि अधर मिलता जाएं तो बता अप्रेल में 600 में मैंने का सोचा मैं जून हर मैंने इसको 600 600 चाहिए तो ऐसे ऐसे करते करते पूरे साल भर में अगर मैं बोलू तो इस भाई को टोटल साल में कितना व्याज कमाने हैं इसको 600 600 करके 12 में कितना व्याज कमाने हैं 7200 तो यह जो 7000 दोस्तों है न भाई यह सिंपल इंट्रेस्ट है क्या है इसThis इंट्रेस्ट टाइम कितना है एक साल के टाइम है एक साल सिंपल इंट्रेस्ट भी पता चल गया रेड़ भी पता चल गया तो SI का फॉर्मूला क्या होता है डी इंतू आर इंट्री अपॉन awriter आपको SI पता है आर है T पता है 100 नहीं मालूम तो ऐसा ही कितना है 7200 पी कितना है पी को पी रहन दो आर कितना है 6 इंटू टी कितना है 1 अपॉन अपॉन हंड्रेड तो यह आ जाएगा पी इस इक्वल टू 7200 इंटू 100 दिवाइड बेस 6 तो पी इस इक्वल कितना आइगा कि रा Tina को लेकिंज रहता है कि आप लोग शिश्य को विज्वलाइज कर पाओ तो याषि कि दियाग्राम बनाने का परपस यह कि आप लोग विज्व Really कर पाओ और आपूद चीज समझ आगे आपको तो उस दिन टीचर का जर्वत खतम हो जाता है कि समस्या क्यों है कि आप लोगों को जो लिखा हुआ है उसको समझ नहीं पाते चाया बुक में हो चाया कोई भी लिखा हुआ है आप उसको इंटर्पीटेशन नहीं कर पाते इसलिए आप लोगों के साथ दिक्कत रहती है इसलिए वहाँ पे टीचर की जर्वत पढ़ती है इसको जब लिख कर बताना है प्रिम्सिपल पुर्शन मार्ट रेट कितना है टाइम विए टूवल मार्ट और मन्थली सिम्पल इंटरेस कितना है एन्वल सिम्पल इंटरेस कितना होगा 600 इंटू 12 इंटू कितना हैगा इंटरेस कितना था 7200 इंटरेस कितना है प्रिम्सिपल इंटरेस चेप्टर और कंपाउंड इंटरेस चेप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है इसके पहले आपने मैट्रिक्स किया था ऐसे लाइन से जो जो चेप्टर्स में कराते जा रहा हूं यह यह नहीं बोराओं कि आपको 75 75 आएगा आपको 40 प्लस दिरानी की मेरी गरेंटी है और बाकी फिर 75 75 लाना है वो डिपेंड करेगा आपकी स्कील और कैपिसिटी के उपर कि आप मैस कितना अच्छे से पढ़ते हो ठीक है मेरा देश है कि कोई बच्चा फेल मत ठीक है परसेंट लाना वह आपका का स्क्राम है कि आप कितना पढ़ते हो तो कोशन नमबर 5 हो गया हमारा हो गया हो गया हटा दो इसको स्क्रीन से कोशन नमबर 5 भी हो गया हमारा ठीक है उसके बाद कौन सा कोशन था ठीक्स कोशन था चलो शट्वा देखो अ सटेन प्रिंसिपल प्लस फाइफ यह सिंपल इंट्रेस्ट मेक्स एन अमाउंट आव रुपीज 600 इस इंट्रेस्ट इन वन फिफ्ट ऑफ दा सम पाइंड रेट ऑफ इंट्रेस्ट एंड़ सम अफ मनी कोई धन और उसका पांच वर्ष का साधारण ब्याज मिलकर 600 रुपیह हो जाता है यह होता है मलनको कितना रुपए इंवेश्ट की है नहीं मालूम इसमें 55 तक 20 जूड़ते गया गया जूड़ते जुटते जुटते हो कितना रुप्य हो गया थे सो यदि ब्याज मुलधन का एक बटे पांच हो तो जो ब्याज की amount है इंट्रेस्ट की amount है वो principal का 1-5 है मुलधन का एक बटे 5 है तो ब्याज की दर और मुलधन घ्याद कीजिए इस question को दो तरीके से बनाया जा सकता एक x मानके और दूसरा 100 मानके अगर x बनाते हो x मानते हो तो नीचे equation के form में उसका climax होगा और अगर आप 100 मानके बनाते हो तो नीचे जबकी जमाना पड़ेगा मतलब क्या करना पड़ेगा यूनिट्री मेथड लगाना पड़ेगा cross multiply वाला तो आप लोग बोलो कौन सा मेथड लगाओ सो वाला मैं काम करता हूँ क्योंकि अपने पास तरह तरह के बच्चे हैं तो मैं ग्राइक सोल भी मान के बनवा देता हूँ और इस इसको एकस मान के भी बनवा देता हूँ जो आपको उचित लगे आप उसको अपलाई कर देना क्लियर है इस question को दो बार solve करूंगा ना मैं एक बार 100 मानके एक बार X मानके ज्यादा तर लोग बोरे 100 मानों question क्या बोल रहा है कि कुछ amount है उसको जब 5 साल के इन्वेस्ट किया जाता है तो वह ब्याज जुड के 600 रुपे बन जाती है फिर आगे की लाइन में यह बोलता है कि जो ब्याज मिला 5 साल का वह उसकी प्रिंसिपल का वन फिफ्ट था तो रेट ऑफ इंट्रेस्ट भी निकाल कर बताओ और क्या निकाल कर बताओ प्रिंसिपल भी तो सबसे पहले लेट दा प्रिंसिपल भी 100 मालो की प्रिंसिपल कितना है सो रुपे therefore simple इंट्रेस्ट पॉर फाइव एर पांस साल का सिम्पल इंट्रेस्ट कितना होगा पुर्शन में लिखा रहा कि व्याज उसके मुल्दन का इंट्रेस्ट अपने प्रिंसिपल का वन अपन फिफ्ट है तो सौ का पांच परसेंट कितना अंसौ का एक बटे पांच कितना होगा बीस होगा कि नहीं होगा अब आपको सिम्पल इंट्रेस्ट पता है प्रिंसिपल भी पता है टाइम भी पता है तो रेट निकाला जा सकता है निकाल देते हैं simple interest is equal to होता है we know simple interest is equal to P into R into T upon 100 therefore R is equal to kya होगा एसाई इन्टू हंड्रेड डिवाइड वैर पी इन्टू टी चलो वैल्यू रख दो आर आपका आर निकल जाएगा तो एसाई कितना है बोलो एसाई है आपका 20 इन्टू हंड्रेड पी कितना माने थे और टी कितना था आच तो रेट आजाएगा आपका कितना परसेंट क्योंकि यह 100-100 कड़ गया आपस में 5 बन जा 5 4 गा 20 तो रेट निकल गया कितना 4 परसेंट अब आपको रेट पता है टाइम भी पता है रेट पता है टाइम पता है और एमाउंट पता है अपको 600 रुपए एमाउंट 600 रुपए ना एमाउंट मतलब उसमें ब्याज और प्रिंसिपल दोनों जुड़ा हुआ है तो अपन एक बार एक काम करते है इसके आगे आप कैसे बढ़ेंगे एमाउंट is equal to क्या होता है प्रिंसिपल प्लस एसाई एमाउंट is equal to होता है प्रिंसिपल प्लस एसाई ऩाय। तो क्या करेंगे कि मैं क्या बोला था जब आप सौ मानते हो ना सुनो मेरी बात जब आप सौ मानते हो सौ तो नीचे conclusion में अपने को जब की जमाना पड़ता है जब की मतलब 23 remainder लगाना पड़ता है तो युनिट्री मैंदी अभी हमने अभी हमने एमाउंट कितना माना था, अभी एमाउंट निकाले ही नहीं थे, हमने प्रिंसिपल कितना माना था, 100, अभी एमने प्रिंसिपल कितना माना था, 100, और सिंपल इंट्रेस कितना माना था, 20, तो आपका इस केस में अभी एमाउंट कितना बैठ रहा है, इस केस में एमाउंट कित 120, तो कितना आएगा? सॉरी, 100 प्लस 20, 120 आएगा. 100 प्लस 20, कितना आएगा? 120. जब आपकी amount थी कितनी? 120. जब आपकी amount थी कितनी? 120. तो उस case में principle कितना आ रहा है? 100. तो जब आपकी amount आ रही है 600, तो principle कितना होगा? Cross multiply, कर दें. Therefore, when amount is 120, then principle is equal to कितना दा? Therefore, when, therefore, if amount is 600, देन, देन प्रिंसिपल इस इक्वल टू, पी इस इक्वल टू क्या होगा, फ्रॉस्ट मुल्टिप्लिकेशन, यह जाएगा 100 इन्टू 600, डिवाइड बाए 120, कितना होगा बोलो, 500, यह भी एक तरीका है, निकालने का, एक तरीका और है, जो मैं अब उसके बारे में नहीं डिसकस करूँगा, मैं एक्स वाला बता देता हो, हो गया, तो यह हमने अभी 100 लेकर बनाया, तो यह इस तैप से सॉल्यूशन होगा, अभी बार समझ में, अभी अपने 100 लेकर बनाया, अभी इसी चीज़ को मैं अभी एक्स लेकर बना रहा हूँ, देखो, लेट, दा, प्रिंसिपल भी, एक्स, माना कि प्रिंसिपल कितना है, एक्स है, therefore, अच्छा, मान लिया कि प्रिंसिपल एक्स है, एमाउन कितना है, एमाउन तो 600 लेकर न भाई, therefore, simple interest is equal to, एमाउन माईनस प्रिंसिपल, एमाउन कितना था, 600 माईनस एक्स, यह भी हो जाएगा, लेकिन यह आप लोगों ने बताया ना, यह सही नहीं है, तरीका, एक रिलेशन, हां, नहीं नहीं, आप इधर, इधर के हिसाफ से सोचो, अभी यह जो assumption लिये है ना, मेरी बास सुनों, यह assumption हमारी अभी सही नहीं है, अभी हमने principle कितना लिया, एक्स लिया, इंट्रेस्ट के बारे में question में बोलता है कि इंट्रेस्ट जो है, principle का कितना है, 1 upon 5, इंट्रेस्ट इस इकल टू कितना होगा, x into 1 upon 5, अलब क्या होगा, x upon 5 हो जाएगा, अब हम जानते हैं, amount दिया हुआ है, question में कितना है, amount दिया हुआ 600, अब we know, amount is equal to क्या होगा, तो principle प्लस इंट्रेस्ट, यह principle प्लस simple interest होता है, तो अपने को question में principle यह निकाल लिये, interest ही निकाल लिये तो दोनों को जोडेंगे तो बराबर 600 आएगा, according to question यह फिर we know, amount कितना था, 600 is equal to principle था, x plus x upon 5, इसको solve कर दो तो आपको x की value मिल जाएगी, मतलब principle मिल जाएगा, अब principle मिलेगा तो आप rate भी निकाल सकते हो ठीक है चलो देखो तो x यह हो जाएगा आपको 600 is equal to 5x plus x upon 5 तो 600 इंटू 5 is equal to क्या होगा 6x तो x is equal to क्या होगा तीन हजार डिवाइड बाइड भाए 6 तो x is equal to कितना है यह एक्स की वैलियू आ गई 500 रुपे कितना बज़ रहा भाई x is equal to कितना है गा 500 अब आपने को principle पता चल गया तो interest भी निकाल सकते है amount पता है क्योंकि amount 600 है और principle कितना है 500 therefore principle is equal to x is equal to कितना है 500 amount है 600 तो simple interest कितना होगा 600-500 कितना आएगा अब rate निकाल लो si का formula क्या होता है p into r into t upon 100 si अपने कितना निकाला 100 p कितना था rate निकालना है टाइम कितना है टाइम कितना है पांस साल है ना हां तो आर इस इकोट हो जाएगा 100 इंटू 100 दिवाइड बाए 500 इंटू 5 तो आर इस इकोल टो आ जाएगा चार परसिंड पर 10 दिवाइगे 100 इनटू 100 करओगे उपर दस जार आयगा नीचे पच्चीस सो आयगा तो पच्चीस सो इनटू 4 रहता है दस जार तो दो सॉलूशन हैं, एक बार मैंने 100 लेकर बनाया और एक बार मैंने X लेकर बनाया होगा जुम करूँ आगे बड़े खुशन नमर 6 हो गया देखो 7 नमबर वाला अलग कॉंसेप्ट है क्या निकालना है, नॉमिनल रेट नॉमिनल रेट तो यह मैं आप लोगों को बताऊंगा, अभी समझाया निये मैंने आप लोगों को उसके बाद क्या था अगला वाट इस से सरल कुश्चन क्या आएगा बन जाया गई तो बना भी चुके थे शाए दपन चलो, क्यूश्चन नॉम बनवाया था मैं आप लोगों को, नहीं बनवाया हूँ, नॉ देखो अपने आपका क्या हो जाता है, यह भी सौ लेके बनाया जा सकता है, और एक्स लेके बनाया जा सकता है, तो मैं सौ वाला ही करूँगा मान लोग कि एक अमाउंट आपने सौ रुपे इंवेस्ट करी, बीस साल तक के लिए, तो यह कितनी हो जाएगी? 200 रुपे हो जाएगी, मतलब सौ में और कितना ब्याद जूर जाएगा? 100 रुपे ब्याद जूर जाएगा, तो 200 हो जाएगा what will be the amount after 40 years? 40 साल के बाद वो amount कितनी हो जाएगी? और what times the amount will be after 40 years? 40 साल बाद वो amount कितनी टाइम हो जाएगी? चलो देखो, सबसे पहले question नहीं देदेगा, question नहीं देगा, rate निकाल कर बताओ rate निकाल के देदेगा, rate नहीं दिया है, rate निकालना पड़ेगा, सवाल बढ़ा सकता है, rate पूछके चलो, question नमबर कौन सा था? 9, 10 let the principle be hundred, therefore, amount after, 20 साल बाद amount कितनी हो जाएगी? 200, तो 200 तो डारेक्ट मत लिखो, 100 इंटु 2 करके लिखो, दो गुनी हो जा रही है ना, दिखाने के लिबर, therefore, simple interest 20 तो लिखाओ, simple interest, कितना आएगा? amount minus principal, 200 minus 100, कितना आएगा? 100 अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं? simple interest जो होता है, हर साल का बराबर होता है logic लगाने तो कुछ भी लगा सकते हो rate निकाल के भी हम निकाल सकते हैं सारी चीजे तो यह देखूं, यह जो ब्याज है, कितने साल का ब्याज है? 20 साल का ब्याज है, तो 40 साल का ब्याज कितना हो जाएगा? 200 हो जाएगा? simple interest for 20 years है therefore, simple interest for 40 years क्या हो जाएगा? 100 into 40 divided by 10 तो कितना हैगा? 200 हो जाएगा? 200 रुपे ब्याज मिल गया? therefore, amount after 40 years is equal to principle plus interest of 40 years तो प्रिंसिपल ता 100, कितना हैगा? 300 question में दो चीज पूछा है, amount कितनी हो जाएगी? पूछ रहे और दूसरा बोले कितना गुना हो जाएगा? हाँ तो question में कुछ भी पूछ ले तो आप ये भी लिख कराना जब और बोलता है न, और दोनों answer निकाल कराना चाहिए और amount becomes three times of principle. प्रिंसिपल का कितना टाइम हो जाएगा? प्रिंसिपल इंट्रेस्ट का भई हर साल का बराबर रहता है? आप कोई भी amount माल लो इतना ही आएगा? तो कि सिंपल इंट्रेस्ट का भई हर साल का बराबर रहता है? जो होता है हर साल का बराबर बराबर रहता है? तो ठीक है न, तो answer तो हर बार उतना ही रहता? अब 75 माल लो, तो भी वैसे ही आएगा? सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात, कोई एक amount invest किये? कोई एक, इधार इधार सुनो, सुनो, सुनो एक amount invest किये? कितना invest किये? नहीं मालूँ, आज invest किये? तो 20 साल बाद इनवेस्ट किये न, 20 साल बाद यह amount जो है, इसकी क्या हो जाएगी? दो गुनी, कितनी हो जाएगी? दो गुनी हो जाएगी, मतलब यहाँ पर जितना भी amount आप invest करोगे, 20 साल के बाद कितना होना है? तो मान लिए हमकी 100 रुपय इनवेस्ट किये होंगे? नहीं देख, जो पूछ रहूंगा रहे हैं? मान लो आज हमने कितना invest किया? 100, आप 100 मान लो, 1 रुपय मान लो, 2 रुपय मान लो, x मानोगे ना फिर आपको बहुत सारा solution, मतलब calculation involved हो जाएगा, 100 मानोज अदाच्छ है, तो 20 साल के बाद यह 100 कितना हो जाएगा? 200 हो जाएगा, तो 100 से 200 होने में उसने total ब्याज कितना कमा है कि अब सौर रुपया जो ब्याज कितने साल का है, 20 साल का है तो 40 साल ब्याज कितना हो जाएगा, तो तो यह जो एमाउट इंवेस्ट किये तो यहां पर आके कितनी हो जाएगी वो 300 क्योंकि यहां पर भी व्याज मिला होगा फिर नहीं आया समझ में कि नहीं आया उसको आगया अरे 20 साल का ब्याद 100 है तो 40 साल का ब्याद 200 होगा ना तो आप 100 रुपे लगाए थे तो 200 रुपे ब्याद कितना हो जागा 300 हो जाएगा अनूज कि वहां पर टबल नहीं हो आप अनूज जो है इमोशनल हो गया हो 40 साल में 400 रुपे करूंग अपर रहे हो तो आपको नहीं ऐसा नहीं है तो यह समझ मैं है यह नहीं है अरे भाई आपको आप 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 माउंट को देख रहे हो भाई 100 में 100 रुपे लगाए 20 साल में 100 के उपर ब्याज कितना मिला तो 20 साल का ब्याज 100 रुपे मिल रहे हैं तो अगले 20 साल का और ब्याज कितना मिलेगा सिंपल इंट्रेस्टे तो 100 ही मिलेगा ना तो 100 जो लगाया है तो उसने स्टार्टिंग में 100 रुपे लगा के रखा है बीच में और नहीं लगा रहे है ऐसा है तो शुरू से 100 रुपे लगा के रखा है 20 साल में डबल हो जा रहे है तो 40 साल में कितना होगा टीबल हो जाएगा अब कुशन नमबर दस्वा कि मैं बढ़ा बता चुका हूँ पिछले के आशे बता दियो हूँ कि नोट कर रहे हो क्या नोट कर लो जल्दी से क्या सब्सक्राइब करता है तो शुला गुने वाले के सब्सक्राइब कि चलो आगे बढ़े अब कि इसकी जश्ट बात वाला है वह तो पिछले क्लास से करवाया हूं ना मैं रिकॉर्डिंग है उसकी देख लेना आप लोग कि चलो नमबर दस मैंने पिछले क्लास में करवा दिया था आप लोगों को कि कुशन नमर 11 अब बनवाया था कि पिछले क्लास में होंवक दिया था आप चलो मैक्जीमाम बच्चों ने नहीं बनाया है तो एक बार क्वेशन नमर 11 आप लोग ट्राय करो भी अभी बनाओ क्लास यह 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 भी आप लोग नहीं आया थे ना पिछले क्लास में एट वाट रेट पर तो कि मंन इमिवेस्ट करेंगे कुछ शोला साल में डबल हो जाए मालों कि आपने सौ रुपया जमा किया तो फीस वेचले से कितना हो जाएगा 200 क्राइब क्नूब कर्णा ढार्ट कर्या है मैं आहा कर दो इसुक्राइब है क्पष्ष्ष्यों कि इसज़ प्रॉटा इसज़ जा कर दो जान हुआ है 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 हुआ है इस साथ है इस सा शाषजर थैज्स साथ बंब इस जो ज्तिर‡ तरुजर इस एफ में इन अर्फेश अर्फेश जिरा एले कि अर्फेश नासे सेद़िए जासे में तार भी अर्फेश जाव जासे। बाइशा प्खाप शिर रहे हैं। कर दो मैं पूल्टोड लगेज़ने पर प्रिचांट तेनं सब्सक्राइब कि अध्या उन्हीं साल क्याइस दोंगेदों कि युझेड साल करें उन्हीं उन्हीं दोचाइब शांस के इन पाइज अधिते को आएस तो फिल्सक्राइब खratorरी आवी ने के लिएकाइब हाँ दोग्ता प्ते शर्चे से वरेका से तैशने का वेड़we यह जैंक वेड़्ज आप वे दोगे ब限 namely तैंग यू कि अगेशों कि अगेश्ट लाट इस पाहिए श्टार के लिए प्रवाइश्ट पाइद अगेश्ट आपके लिए जो कमाने अच्ट पर आपकेश्टाइब है। खुचा जालेंट अले अले कि अ अधाय कि अधिक सब्सक्वाइबूराइबूराद है यह जा बैद्धि को पेलोगे अधिक अधिति प्ने निएखने को आधिक अधिवाद़े नुह जा में तो कि ऑप आधिक कुछ डाउट था कुछ डाउट है बोलो कले चैप्टर खतम हो जाएगा ना सिंपल इंट्रेस्ट कॉंपाउंड इंट्रेस्ट सॉरी सिंपल इंट्रेस्ट वाला जो चैप्टर खतम हो जाएगा ठीक है तो कुछ नमबर ग्यारा मैंने इसके जैसा पिछले क्लास में करवाया हुआ आप लोगों को इसको कंप्लीट करना है और कोई कोशन में डाउट है तो बोलो हां थर्टीन नहीं बना कि कोशन नमबर कुल सा शटीन करवाया हुआ है चलो एक कोशन अपन पढ़ते हैं यह वाला अच्छा कोशन है चाउदा नमबर का इसको ट्राय करने बोला था मैं आप लोगों को कोशन नमबर चाउदा देखो कि अ बाइमिस्टेक अ बैंक क्लर्क कैल्कुलेटेड इंट्रेस्ट ऑन सर्टेन प्रिंसिपल पर शिक्स मंथ एट फाइफ वन अपन टू पर एनम इंस्टेड ऑफ फाइफ मन्थ एट रेट आफ आफ शिक्स वन अपन टू पर एनम ही दस मेड एन एरर ऑफ फुर्टी पैसे और दूसरा रुपिश ट्वेंटी फई वाट वस दा प्रिंसिपल दो कोशन पूछ रहें गलती एक हुई है और उससे दो कोशन बना दिया है ठीक है यह क्यों दो कोशन दिख रहे है क्योंकि यह दो बार तीन बार अलग-अलग अमाउंट करके पूछा इसलिए मेरी बात सुनो सब्ध्यान से क्या है कुश्चन कि एक बैंक का क्लर्क है उसने कोई एमाउंट पर मान लोग कि वह एमाउंट कितनी है 100 रुपे छे महीने के हिसाब से 5 1.2% का क्या लगा दिया है ब्याज लगा दिये गलती हो गई उससे लेकिन करना क्या था उसको 5 महने का लगाना था और 6 1.2 करना था यह गलती हो गई तो दोनों case में सुनों, दोनों case में आपको principle ये मानना है, time ये मानना है और rate ये मानना है आरी नवा सोने, P is equal to A, 100, time is equal to 6 month, rate is equal to A, वैसे भी यहाँ पर P is equal to 100, time is equal to 5 महना, rate is equal to करना क्या था और हुआ क्या, क्या करना था, ये करना था और गलती से ये हो गया, तो इसके कारण, अभी हम question एक ही पढ़ते ना बस, second वाला छोड़ दो, 40 पैसे का गलती हो गया उससे, कितने का गलती हो गया, 40 पैसे, 40 पैसे को कैसे लिखेंगे, 0.40 की गलती हो गया उससे, तो बोलता है बताओ, principle कितना रुपिया था, बताओ, principle कितना रुपिया था, कैसे निकलेगा, सुनो पहले अपन लेट प्रिंसिपल इस इकोल टू कितना है यहाँ पर एरर गलती टाइम कितना ले लिया है जल्टी में छे मैंना ले लिया है और रेट क्या ले लिया है 5 1 अपन 2 परसेंट भी बोल सकते इसको देरफोर सिंपल इंट्रेस्ट पी इंटू आर इंटू टी अपन 100 पी इंटू आर इंटू टी अपन 100 तो पी कित्ता माने हो आप 100 पी कित्ता माने हो 100 आर कित्ता माने हो आर कित्ता मान लियो मानना नहीं मतलब 5.5 और यह टाइम कितना है ठीक्स तो इसको इयर मिलेंगे तो अपना आएगा 6 अपन 12 मतलब यह 6 अपन 12 लेंगे ना भाई 6 अपन 12 मतलब एक साल इससे निकालो कितना हैगा कितना आ रहा 27.5 इतना आया जब आपने गलत सीम्पल इंट्रेस्ट निकाल दिया मेरे को नहीं मालूँ आप लोग निकाले हो कितना आया 2.5 ठीक अब आप लो एरर और करेक्ट वाला सीम्पल इंट्रेस्ट निकालो करेक्ट वाला सीम्पल इंट्रेस्ट निकालो यहाँ पर पी कितना है पी तो पीच है यहाँ पर रेट कितना रेट और रेट के बाद टाइम कितना है तो सीम्पल इंट्रेस्ट इस इकालो यहाँ पी इंटू आर इंटू टी यह कौन सा है पी कितना है 100 इंटू रेट कितना है इंटू टाइम कितना है कितना है 2.70708 पूरा बताना 2.708 आर यह तो देर फो दिफरेंस इफरेंस इफरेंस इगल टो SI आर नी SI correct minus SI error कितना है 2.708 और यह कितना है 2.75 बड़ा कौन सा था वैसे इसको आगे रख जो इसको फिछे रहे कितना है जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट तो चार पैसा आया तो चार पैसे की गड़बड़ी आ रही है तब आपका प्रिंसिपल कितना था तौर रुपए तो 40 पैसे की गड़बड़ी में प्रिंसिपल कितना होना चाहिए प्रास मल्टिप्ला जाब उपर 100 लेते हो तो नीचे क्लाइमेक्स कैसे होगा प्रास मल्टिप्लिप्लिकिशन वेन इस सॉरी वेन नहीं आगा इफ if mistake of rupees then principle is therefore if mistake of rupees 0.40 then principle is equal to कितना हो जाएगा क्रॉस मल्टिप्लिकेशन 100 इंटू 0.40 डिवाइड बाई 0.04 कितना हैगा अजार आ रहा है आंसर ठीक नहीं आ है आंसर अगर ने सुनों यह 2.07 708 आए और आखरी तक कितना है यह पूरा कितना है 355 इतना है इसके आगे और है तो अब करो कितना है बोलो तो यह गलती 0.4 कि नहीं है इसको चेंज करो 2.75 माइनस 2.708 355 यह आए गा 0.041 645 0.041 645 अब करो कितना रहे है तो उतना आ गया ना अगर आप 0.4 लेते तो अगर आए गया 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 तो यह पर चेंज करो कितना है गा 960 अगर तो अब सुनो से मैं अशी रहेगा बस यहां पर रहेना पॉइंट 40 को हटा के कितना कर दो 25 कर दो तापका आंसर फिर चेंज हो जाएगा सॉरी यहां पर हाँ ठीक तो है पच्छीस आगा नहीं समझे मेरी बात को कुश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे कि 25 रुपय का अगर डिफरेंस है तो कितना होगा तो कुश्चन का भी ए पार्ट यह फर्स्ट पार्ट है अब इसी को सेकेंड पार्ट ले लो यहां पर नीचे इसके बल्दे कितना ले लो 25 यहां जाएगा 25 इंटू 100 डिवाइड बाए 0.41645 तो 25 इंटू 100 डिवाइड बाए 0.41 हाँ 0.04 है हाँ चलेगा उतना वो क्यों आ रहा है मालू मैं आखरी का राउंड अप में खेल किया है तो आएगा तो हमेशा एक ही आएगा ना अलग अलग कैसे आएगा एक काम करो जो आ रहा है मेरे को बताओ पहले शे हजार शे हजार 60031 यहार है अंसर और बुक में किता रहा है साथ हजार आ रहा है ठीक मेरा बोलने का मतलब यह है कि बनाने का मैठाद और सिस्टम वही है तो बुक वाले के राउंड अप करने के चक्कर में मतलब बुक बोलता हो कोशन वाले के राउंड अप करने के चक्कर में वह इस तरीके से डिफरेंस दिखने को मिलेगा अगर आप यहां पे 0.4 ले लेते हो, 0.4, 0.4 लेने, 0.04 लेने से कितना आ रहे, check करो, 100 into 25 divided by 0.04, नहीं, इससे ज़्यादा आ जा रहे है, इसका आएगा, 100 into 25 divided by 0.42, अपने को इसमें दिमाग नहीं लगाने, अपने conceptually सही बनाया है, ठीक है, वो 30, 32 रुपए का round up के कारण difference आएगा, तो आएगा, ठीक है, छोड़ो उसको, conceptually ऐसी बनेगा, question, question, question number हमने बनाया, अभी, question number 14, question number 14, दो पार्ट में ले लो, photo क्योंकि बहुत बड़ा है, question, नहीं लिखना है, हो गया, इसका भी ले लो, को या में ले खाला है, तो या जब लो, आएगा हुत राहा है, या या तो, गवत राहा है, या लो, आपका में लो, यावत ब़़दये इसके जाम है, झाल झाल चलो हो गया को सर नंबर चौदा हो गया हमारा को सर नंबर पंदरा देखुए डिवाइड डिवाइड अठारा हजार पचास एटीन थाओजन फिटीन थी पार्ट तो देट सिंपल इंट्रेस्ट अफ तैन परसेंट पर अनम दा एमाउंट बिकम इक्वल इन थी फोर एंटेन यर्स अठारा हजार पचास को इस तरीके से डिवाइट करो कि इस तरीके से तीन तुकडो में डिवाइट करो कि उनपर जो सिंपल इंट्रेस्ट आएगा वो तीन तीसरे साल में चौथे साल में और दस्वे साल में जाके बराबर हो जाएगा सौरी सिंपल इंट्रेस्ट बोलता हूं जो है इमाउंट जाके तीन साल बात जाके बराबर हो जाएगा अठारा हजार पचास को इस तरीके से डिवाइड करना है अपने को है यह सौल है हाँ है यह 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 बाप बेटे वाले कोश्चन में भी आता है मत बजाओ पर इस तरीके से डिवाइड करना है कि उसका जो पहला टुकड़ा है तीन साल के बाद दूसरा टुकड़ा चार साल के बाद और तीसरा टुकड़ा दस साल के बाद तीनों की अमाउंट जो है बराबर बराबर हो जानी चाहिए हां हां तीन बार है यह मैंने एक बार याद करो रेगुलर वाले क्लास में बनवाया था कुश्चन है एक्स वाई जैड बानके बनवाया था है सेम कुश्चन है सेम कॉंसेट कॉंसेट तो एक काम करते हैं सुनो मेरी बात क्योंकि आप लोगों की कैपेसिटी अब दीखनी दिये मेरे को इधर यह वाला कुश्चन थर्ड टैन्थ रूल इफेक्टिव रेट आफ इंट्रेस्ट और एक ठुक और था क्या तो कॉमन मल्टिप्लायर यह नेक्स्ट क्लास में कल करवा दूंगा कल हमारे चेप्टर खतम हो जाएगा ठीक है